नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल Bound to Education में आज के इस वीडियो में JPSC या फिर JSSC, CGL या फिर अन्य एक्जाम जैसे की JT, Axis Constable, SI या फिर दूसरे कोई एक्जाम जो की जारकन में कंडक्ट करवाय जाते हैं और जिसमें जारकन जीके के Questions आते हैं उन सभी परिक्षाओं के लिए आज का ये वीडियो बहुत अधिक मतपुन होने वाला है आज हम लोग जारकन जीके के Top 20 Questions को देखेंगे अगर आप 15 Questions का जवाब सही सही दे पाते हैं तो सोच करके चलिए कि आपका जो तेयारी है वो अच्छा है अगर उसे कम प्रशन का जवाब आप दे पाते हैं तो आपका तेयारी खराब है और आपको और अधिक पढ़ने की अवशकता है ये मौक टेस्ट होगा और आपको 5 सेकंड का टाइम मिलेगा उसी समय अंतराल के अंदर आपको अपना उत्तर देना होगा आप कमेंट में उत्तर लिख सकते हैं या फिर मन मन में सोच के अपना प्रेक्टिस कर सकते हैं तो चलिए इनी सब बातों को ध्यान में रखते हुए आज के पहले कोशें पे आते हैं आज का पहला कोशें है मुख्यमंतरी बैक्तिगत रूप से किसके प्रती उत्तर दाई होता है अप्सन्स देख ले पहला उप्सन है राजिपाल, ऑप्सन भी है मुख्यसचीव, ऑप्सन सी है केमीटनेट, सचीव या फिर तो इस question का correct answer हो जाएगा option A, राज जिपाल, मुख्यमंत्री बैक्तिगत रूप से किसके प्रती उत्तरदाई होता है, राज जिपाल, ठीक है, चलिए next question के और आगे बढ़ते हैं, question number 2, राची जिले में टाना भगत पुनर्वास अधिनियम कब पारित हुआ? options है, 1946, 1947, 1948, या फिर last option है, 1949, question number 2 का correct answer सभी कोई बताएंगे, तो इस question का correct answer हो जाएगा option C, 1948, राची जिले में टाना भगत पुनर्वास अधिनियम 1948 में पारित हुआ था, next question है, मुख्य मंत्री सामोहिक रूप से किसके परती उत्तरदाई होता है? option से राज़िपाल, बिधान सभा, मुख्य सचीव या फिर केबिनेट सचीव, इससे पहले हम लोगों ने बैक्तिकत रूप से पड़ा, अभी सामोहिक रूप से किसका एंसर क्या होगा ये आपको बताना है? तो इस कोशन का करेक्ट एंसर हो जाएगा, option B, बिधान सभा, मुख्य मंत्री सामोहिक रूप से किसके परती उत्तरदाई होता है? बिधान सभा, option B जारकन पार्टी द्वारा राजिपुनर गठन आयोग से कितने जिलों के जारकन की मांग की गई थी? ओप्सन से हैं, 12, option B है, 14, option C है, 16, या फिर लास्ट ओप्सन है, 18 तो इस कोशन का करेक्ट एंसर हो जाएगा, option C, 16, ठीक है? जारकन पार्टी द्वारा राजिपुनर गठन आयोग से कितने जिलों की जारकन की मांग की गई थी? ओप्सन C, 16, नेश्ट कोशन है, किस जिले का पुराना नाम पलाउन है? इनपोर्टेंट कोशन है, इसका करेक्ट एंसर बताएंगे, option C, गुमला, गर्वा, पलाउन या फिर चत्रा तिस कोशन का करेक्ट एंसर हो जाएगा, option C, पलामू, ठीक है, पलामू का पुराना नाम पलाउन है, इनपोर्टेंट कोशन है, option C, इसका करेक्ट एंसर होगा नेस्ट कोशन है, सारेकला स्वतंदर राज की स्तापना किसने की थी, option है, बिकरम सिंग, option B है, अरजुन सिंग, option C है, दलेल सिंग, या फिर option D है, चेतन सिंग तो इस question का correct answer हो जाएगा option A विक्रम सींग सारेकला स्वतंद्र राज की स्तापना विक्रम सींग के दोआरा की गई थी next question है किस मंदिर का पुराना नाम बेजनात मठ है पहाडी धाम, जगनात धाम, बेद्यनात धाम या फिर मलोटी धाम तो इस question का correct answer हो जाएगा option C बेद्यनात धाम किस मंदिर का पुराना नाम बेद्यनात मठ है बेद्यनात धाम next question है जाइपाल सींग के नेतरित वाली जारकन पार्टी का कंग्रेस में किस वर्ष बिलाई हुआ था 1961, 1962, 1963 या फिर 1964 तो इस question का correct answer होगा option C 1963 जाइपाल सींग के नेतरित वाली जारकन पार्टी का कंग्रेस में किस वर्ष बिलाई हुआ था option C 1946 मापकी जगा 1963 next question है जारकन पार्टी का कंग्रेस में बिलाई भिहार के किस ततकालिन मुख्यमंत्री की पहल पर हुआ था option C सिरिक्रिष्ण सिंग, option B है बिनोदानंद जा, option C है दारोगा पासवान, option D है जगनात मिस्रा इस question का correct answer देंगे इस question का correct answer होगा option B बिनोदानंद जा, ठीक है option B इसका correct answer होगा next question है जारकन में कितने लाख हैक्टियर भूमे में नगदी फसले उगाई जाती है option C है एक लाख, दो लाख, तीन लाख या फिर चार लाख तो इस question का correct answer होगा option B दो लाख, ठीक है next question है जारकन में कितने परतिसत जन सिंग्या क्रिसी पर निर्भर है 70 परतिसत, 72 परतिसत, 74 परतिसत या फिर 76 परतिसत तो इस question का correct answer होगा option D, 76 परतिसत ठीक है जारकन में कितने परतिसत जन सिंग्या क्रिसी पर निर्भर है, 76 परतिसत, option D चोटा नागपूर का पठार किसका भाग है बिसाई पठार, केमूर पठार, प्राइदुईपिया पठार, या फिर last option है दक्कन पठार तो इस question का correct answer होगा option C, प्राइदुईपिया पठार, चोटा नागपूर का पठार किसका भाग है प्राइदुईपिया पठार, option C next question है, राजी में कुल जल संसाधन कितने मिलियन घनमीटर अनुमानित है option है 25.785, 28.781, 30.120 या फिर option D है 32.415 तो इस question का correct answer होगा option B, 28.781 next question है, छोटा नागपूर का पठार, प्राइदुईपिया पठार किस भाग में इस्तित है option से उत्तर पस्चिम, उत्तर पूर्व, दक्चिन पूर्व या फिर दक्चिन पस्चिम question number 14 का answer देंगे तो इस question का correct answer होगा option B, उत्तर पूर्व, ठीक है छोटानागपूर का पठार, प्राइदुईपिया पठार के उत्तर पूर्वी भाग में इस्तित है next question है, जारकन में किस नदी बैसीन का जल सारवाधिक दूसित है तो इस question का correct answer होगा option C, दामोदर क्योंकि दामोदर नदी जारकन का सबसे दूसित नदी माना जाता है छोटानागपूर के पठार की चटाने कैसी है रेतिली, क्रिश्टलिय, कायांतरिद या B और C दोनो question number 16 तिस question का correct answer होगा option B, क्रिश्टलिय next question है छोटानागपूर के पठार की रचना किस प्रकार की चटान से हुई है क्रिश्टलिय चटान, रेतिली चटान, लावा चटान, A और B दोनो तिस question का correct answer होगा option C, लावा चटान next question है वो कौन सी भूमी है जो C and T एक्ट में परिवार के नर्व आरिस न होने पर रेत के मरने के बाद भूस्वामी को बापस मिल जाती है बंजर, भूद्गरित, रेत भूद्रिती या फिर बदलेन भूद्रित या फिर पुना ग्राहित भूद्रिती इस question का correct answer क्या होगा? question number 18 इसका correct answer होगा option D पुना ग्राहिय भूद्रिती next question है question number 19 का correct answer क्या होगा? तो इसका correct answer होगा option A पुना ग्राहिय भूद्रिती इसका correct answer होगा याद रखेंगे question number 19 का option A question number 20 है 1798 इस भी में बंगाल, बिहार और उडिसा में क्या ग्या बंदोबस्त, क्या कहलाता है? option से महालवारी बंदोबस्त, इस्ताई बंदोबस्त, रेतवारी बंदोबस्त या फिर इन में से कोई नही question number 20 का answer देंगे discussion का correct answer हो जाएगा option B स्ताई बंदोबस्त 1798 इस भी में बंगाल, बिहार और उडिसा में क्या ग्या बंदोबस्त, क्या कहलाता है? स्ताई बंदोबस्त, ठीक है? तो आज के इस वीडियो में इतना ही comment करके आप बता देंगे कि आप कितने questions का answer दे पाएं, ठीक है? उसी हिसाब से आपको पता चलेगा कि आपको और कितना अधिक पढ़ने की अवशकता है आज के इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद अगर आपने अभी तक channel को subscribe नहीं किया है तो इसे जरू subscribe कर दे अगर आपने वीडियो को लाइक ने किया है तो इसे जरूर लाइक कर दे next test में हम लोग जल्द मिलेंगे धन्यवाद